तो आई यो गाइज अभी हम जानेंगे भाई ने जो है पक्के घर बनवाए है उसके बारे में जानेंगे चलते हैं आगे और इनका जो है घर मैं बिखाऊंगा आपको हुआी है ुप क chip कर दो आई गल्य है हब कर दो दो जोंक हैरे कुछड़ जो र глаз गया है मेंदन है मुझे को अगर को पादा से इंघर कर दो कर पादा है है कर दो कर दो कर कोल से कर कैसे है रहाई है अच्छा तो चलो पहले आप जो है हमें अपने घर का थोड़ा सा विजिट करवा उसके बाद हम जानते हैं कि आपने कैसे गर बनाएगा तो यह इनका जो है चुला बना हुगा जहां पर खाना शाना जहां पर पकाते हैं और यह इन्होंने जो है यह घर कुछ इस तरह से इन्होंने बनाए हुए है यह आप देख सकते हैं इस समय कुछ तो जो चाभाई यह पीत अ काम रुका बाला या करवा बाला नहीं क्या है नहीं यह को मिस्ति इंदो अ क्या है अ क्या उसस्ता है तो गाइज यह आप देख सकते हैं इनका देख पड़ा हुआ है पानी के लिए इसका पाई यह अंदर क्या रखा हुगा है क्या है क्या नहीं है करें अच्छा फैसे तो अच्छाएं प्रैटे क्या हुआ तो अशारoria यह हुगा है जो सब्सक्राइज है यह कितने वार्ड की एक प्लेट है यह बाई आपको कितने पड़िये एक प्लेट है यह सोला राटे चाकी में मतलब कितने प्लेट होनी चाहिए सोला मतलब नार्मल के साथ से जो है अच्छा तो भाई बाई बता रहा है कि दस वाला मोटर जो है तो उसके लिए हमने यहां पर जो है नोने सोला प्लेटें लगाई हुई है रखी है अभी जो है अच्छा बोटर बोटर लिया नहीं लिया अभी अच्छा अच्छा बात है चलें आगे देखते हैं इनके घर का थोड़ा सा वियू करवाते हैं आपको तो भाई अभी हम जा रहे हैं आगे की तरफ और आगे जो है के कमरे बने हुए हो कपरों का थोड़ा सा विजिट करवाएंगे को सामने दर्वादा भी पड़ा है काम अभी चला है काम मुकमर नहीं हुआ है तो अचा अभी फर्ष का काम बाकी है ना आज अजा जाने भी निकान गाना है यह गहांस भी पड़ा हुआ है और सामने यह बतन जो है कुछ इस तरह से पर दो हुआ है आज चलाइगे दी तागे यह कमरा जो फाइनल मुकमल है भी इसकी एक खिर्की रहे रही है वह भी बनवाएंगे उप पर की तरफ कुछ इस तरह है और यह दर्वाजा है जो यहां पर रखाव है यह भी इन्होंने लगाया रही है तो सामने यह आप देख सकते होंके यह तीवी पड़ी है और यह बतन कुछ इस तरह से रखे हुए है तो यह साथ में चोटी सी इन्हों ने ढूपड़ी भी बनाई होई है यहां पर जो है चार पहियां भी रखी हुए और बत्रियां जो है इनकी वह कुछ इस तरह साय में यहां पर बांदते हैं थरी उती हुए यह बच्चे भी अभी जा रहा है और यह टायर के हिसाप से जो है इन्होंने बनाया हुआ है अपनी अच्छा बेंसों को मतलब घांस वगेर अकुतर करके देते हो वो सिस्टम है चलो सही है अच्छा यह इनके जो है मटके भी यहां पर पड़े हुए यह पान पिने के लिए तो भाई इस भाई ने तो कमाल कर दिया है क्या है हाँ भाई क्या ले है तो भाई यह आप जो है क्या कर दिया है अपने गरों को तो भाई इसने जो है अपने घर गिरा दिये अभी न्यू बनाएगा यह भी तो इंका समान जो है तो पहले जूंपरी यहां पर होती थी यह आप देख सकते हो तो यह बाई लगा हुआ है अभी तो यह अपनी जूंपरी गिरा रहा है कच्रा बच्रा सारा निकाल रहा है अच्छा यह निव बना होगे हाँ पक्का उस्तार आप यह बताएं कि पक्के एक कमरे में कितना खर्चा आता है अंदाजन तीन लाख रुपे एक कमरे का अच्छा टेल लख तो भाई आप देख सकते हो यह इनका समान भी ऐसे ही पड़ा हुआ है अभी अच्छा आप देख सकते हो यह इनके घर जो कुछ इस तरह से बने हुए और यह बच्ची अभी पानी पी रही है और यह गाय का बच्चरा भी एक बंदा हुआ है और सामने जो है बक्रियां भी आप देख रहे हैं चूला इनका जो है वो कुछ इस तरह से बना हुआ है आप देख सकते हो कि दिनु भै क्या आले तो आदा तुम गुदा तो यह आपका घर है हां अच्छा अंदर थोड़ा दिखाओ क्या सिस्टम है क्या है क्या नहीं है तो बाई यह अच्छा इंटे थरी जो है ट्रेप है वह चारपाई पर पड़ाऊ आए यह बजाते हो यह बजती है अच्छा नहीं है चलो सही आगे दिखाओ तो यह चारपाई पर जो है बिस्तरे जहां पर पड़े हुए है और सामने जो है यह अलमाडी भी पड़ी हुई है तो यह बाइक आपकी है अच्छा कितने मिली थी यह मैंने पेंटी हदार मिली थी तो बाइए यह कुछ इस तरह से इनके जो है रूम का सिस्ट्म बना हुआ है तो अभी हम दूसरे रूम की तरफ आ चुके हैं अभी आपको दिखा रहे हैं अच्छा यह आपके भाई का घर है यह इनके भाई का जो घर है वह आपको दिखाते हैं के अंदर क्या अच्छा यह अलमाडियां अंदर पड़ी हुई है अच्छा टोटल बंद है तो आगे अच्छा यह सोलर सिस्टम की बेटरी पड़ी हुई है तो यह साथ में उन्होंने मुबाइल लगा दिया है चार्जिंग पर यह दूसरा मुबाइल भी लगा हुआ है यह पंका पड़ा हुआ है यह सामने आप टीवी देख रहे हो कि एल सीटी अचा यह यह एल सीटी है है तो यह ग्यों की जो है कटे पड़े हुए गंदम है आए